हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। उम्मीद करती हूँ यूट्यूब फैमिली आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। सो फैमिली यहाँ पे देख सकते हैं मैं आई हूँ डॉक्टर के पास। ये है तीर्थ के डॉक्टर हैं। यहाँ पे मेरे हस्बैंड चले गए हैं, हम लोग को मैं बैठी हूँ और मेरी बहन के लिए आई हूँ। तो उसका थोड़ा सा तीर्थ में प्रॉब्लम चल रहा है, मतलब वो काला काला थोड़ा सा था तो साफ़ करवाना है, वही करवा रही है। तो कब से बोल रही थी, वहाँ बंगाल में ही वो पता की थी तो वहाँ थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा था। तो मेरी बेटी का यहाँ पे तीर्थ भरवाई हूँ मसाला, उसका मतलब सड़ गया था, तीर्थ में कीड़ा लग गए थे। तो मैं पता की थी तो यहाँ पे थोड़ा सा कम प्राइस बोले हैं। तो मैं बोली थी आ ही रही हो तो यहीं पे करवाना। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक लेडीज़ डॉक्टर नहीं थी, वही कर रही हैं। तो बहुत अच्छे से ट्रीट कर रही थी। ऐसा मतलब इसको डर भी लग रहा था कि पता नहीं मेरी मम्मी करवाई थी तो ब्लड आ गया था उसका मतलब। तो बता रहे थे कि जिसका एज ज़्यादा हो जाता है उसका आ जाता है। यहाँ पे देखिए हो गया है और अच्छे से किए थे पूरा, मतलब दो तीन बार। और उसमें क्रीम था, उससे मसाज टाइप का कुछ ऐसा था, राउंड राउंड घुमाकर उससे भी किए थे।
आलू में मीठा डालते क्या भैया?
सो फैमिली यहाँ पे देखिए बड़ा पाव खा रहे हैं, मतलब ले जाने के लिए घर पे सोच रहे हैं, क्योंकि मेरी छोटी बहन, मेरी मम्मी और मेरी बहन मतलब मेरी बेटी घर पे ही है। यहाँ पे उसको लेके आ रही हूँ बीच वाली बहन का। तो ये बड़ा पाव जैसा ही था, लेकिन इसमें कुछ डिफरेंस था क्योंकि बटर के साथ ये सेक रहे थे भैया। और देख सकते हैं बहुत लोग खा रहे थे, इनके पास हमेशा भीड़ रहता है। कुछ नाम बताए थे इसमें, जैसे अनार का दाना होता है और आलू मसाला वाला आलू, और उसमें मूंगफली का रोस्ट करके डालते हैं इसमें। कि इधर मैं टेस्ट करने के लिए एक बना ली, क्योंकि फिर पाव भाजी के जैसा होगा कि ले जाएंगे कोई खाएगा नहीं, तो इसीलिए बोले एक दे दीजिए। तो मेरी बहन नहीं खाई, घर पे खाई, क्योंकि वो बोली थी मेरा तीथा भी हुआ है तो वो थोड़ा सा कुल्ला वगैरह अच्छे से करेंगे। तो फिर घर पे लाए, सब लोग खाई भी। देखिए मेरी छोटी बहन, बड़ी बहन, मम्मी भी खाई, सबको पसंद आया। बोले चलो, इसीलिए टेस्ट करके किसी भी चीज़ को लेती हूँ, क्योंकि उसके जैसा होगा ना कि कुछ लो और खाई नहीं, पैसा भी लग जाता है। तो यहाँ पे देखिए आते के साथ मैं पहले बर्तन धो रही हूँ, चेंज कर ली हूँ कपड़ा, क्योंकि इसको मुझे थोड़ा सा अभी बाहर से आई ना तो इसको पहन ली थी जो पहनी हुई थी। उसके बाद मैं बर्तन दोपहर का बहुत सारा था उसको धो ली हूँ। और मेरी मम्मी लोग थी घर पे, तो छोटी बहन दोनों मिलकर खाना भी बना रही थी। उन लोग रोटी बस नहीं बनाई थी, तो रोटी मैं बना ली ले लूँगी जब बर्तन धोआ जाएगा तो, क्योंकि आलू का भुजिया और शिमला मिर्च का भुजिया भूंज रही है। मेरी मम्मी बेचारी सोची कि चलो बाहर गई है तो भूंज लेती है, माँ तो होती है ऐसी। लेकिन देखिए यहाँ पे साढ़े सात बज गया था करीब, आते आते आठ बज गया था बर्तन धोते धोते। और अभी ठंडी भी गिर गई है थोड़ी थोड़ी। <laughs> बाहर जाने के बाद लग रहा था बिल्कुल स्वेटर हम पहन के ही नहीं गए थे, मुझे लगा इतना ठंडा घर में नहीं लगता है।
तो और शिमला मिर्च का भुजिया बनाई थी मम्मी, तो उतना मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं आता शिमला मिर्च का भुजिया। शिमला मिर्च जो भर के आलू मसाले वाले बनाते हैं ना भर कर, जो मैं resepi शेयर की हूँ, वो ज़्यादा उनको पसंद है। तो मैं वो भी ट्राई करवाऊँगी मम्मी को, एक दो बार बना के खिलाई, उसको भी वही पसंद आता है। लेकिन जल्दी में अगर बनाना हो तो शिमला मिर्च का भुजिया भी बहुत यमी लगता है, लेकिन जिसको जैसे पसंद के ऊपर मेरे हस्बैंड को नहीं पसंद आता है। यहाँ पे देखिए मैं वो भूंज ले रही हूँ, मेरी बहन भी उधर बीच बीच में अपना काम करते जा रही है, वो भी। अब देखिए इसमें टमाटो एक डाली है, इसमें मसाले में जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्ची डालती हूँ। और इधर आटा गूँथ ली हूँ मैं, अब मैं रोटी फटाफट बना लूँगी। और देख सकते हैं उसका काम हो गया, बोल रही मेरा काम हो गया, अब मैं जा रही हूँ। और उधर मेरी मंझली वाली बहन पढ़ा रही है मेरी बेटी को। तो ज़्यादा फैमिली होता है तो यही होता है ना कि बात करते करते कैसे टाइम ख़त्म हो जाता है पता ही नहीं चलता है, और मन भी लगता है, काम भी बिल्कुल अच्छे से हो पा, मतलब लगता ही नहीं ऐसे कितना बोझ होता है कि अभी आएंगे तो इतना रात को बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मेरी मम्मी सब बना ली थी, तो सिर्फ मैं रोटी बनाऊँगी, फिर थोड़ा बात करते हैं मम्मी से। और मेरी बेटी भी स्टडी भी कर रही है। तो बस, और घूमने जाने का है, कब से सोच रही हूँ घूमने जाना घूमने जाना, लेकिन मेरे पापा आए नहीं हैं, वो आने वाले हैं, मतलब अभी आए नहीं हैं, मतलब दो चार दिन में आएंगे, तो इसी की वजह से नहीं जा पा रही हूँ कहीं। शिरडी यहाँ से पास में है, लेकिन सोच रहे हैं कि एक दिन पहले हम लोग घूम लेंगे, पापा आएंगे तो फिर से जाएंगे। क्यों मतलब घर में ही ऐसा ही डेली मार्केट है वो में हो जाता है तो पता नहीं चलता है। लेकिन देख रही हूँ जाऊँगी थर्सडे को, नहीं तो सैटरडे को, क्योंकि सैटरडे को मेरे हस्बैंड का रेस्ट रहता है। तो आप लोग भी देखिए, पहला बार मैं ब्लॉग डालूँगी शिरडी जाऊँगी तो, क्योंकि उससे पहले मैं नहीं अभी गई हूँ। मतलब यहाँ से नज़दीक ही मेरे हस्बैंड का तो ड्यूटी उनका हमेशा रहता है, वो जाते ही रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए गैस वगैरह सारा मैं क्लीन भी कर ली हूँ और थोड़ा गर्म पानी पीऊँगी क्योंकि थोड़ा सा गला मेरा दुख रहा था। यहाँ पे देखिए आलू का भुजिया, थोड़ा दाल है दोपहर का, और थोड़ा और क्या शिमला मिर्च का भुजिया बहुत टेस्टी था, मुझे अच्छा लगा। और यहाँ पे जो बर्तन धोकर सारा मैं स्टैंड में लगा दूँगी, क्योंकि अभी जो खाना खाएंगे ना रात के डिनर का बर्तन फिर हो जाएगा तो भर जाता है, इसी इसलिए मैं सारा को एडजस्ट कर दूँगी। बस ऐसे करते करते टाइम हो जाता है। खाने के बाद थोड़ा सा एंजॉय करते हैं। अभी फैमिली लोग आए हैं ना तो एक साथ बैठकर बात करना, मतलब गाना हो गया, स्टोरी हो गया, जैसे कहीं कहीं का बात निकल जाता है तो ये सब अच्छा लगता है। तो वही होता है एक, मतलब हम लोग इतना दूर है ना तो कोई आते तो अच्छा बहुत लगता है, मत कहिए। यहाँ पे देखिए करीब नौ बज रहा था और वो स्टडी उसका चल रहा था, क्योंकि अभी इसका स्कूल ना सुबह करीब जाती है साढ़े सात बजे आती है, तीन साढ़े तीन साढ़े तीन बज जाता है आते। उसके बाद उसको नहवाती हूँ, फिर वो खाना खाती है, तो ऐसे करते करते पाँच बज जाता है, तो बिल्कुल समय नहीं मिलता है। तभी उसको मैं मैडम से बात करने वाली हूँ, क्योंकि थोड़ा जल्दी छुट्टी है अभी, तो जल्दी स्कूल से आ जाएगी ना तो अच्छा रहेगा।
नहीं तो क्या होता है ना, बिल्कुल टाइम छोटे बच्चे को नहीं मिल पाता है। अभी वन में भी नहीं गई है तो वन मतलब इतना पूरा दिन स्कूल में रहना, थोड़ा सा मम्मी लोग भी बोल रही थी कि बच्चा मतलब आती है तो खेल भी नहीं पाती है। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मम्मी से बात कर रही हूँ इधर उधर के, तो सो रही है। फिर मेरी बहन थोड़ा सा मुझे वो लगाती है, मेरा दर्द दे रहा था पैर, तो यहाँ पर मेरे हस्बैंड बोल रहे हैं खाना निकालो, क्योंकि <laughs> उनका जल्दी खाने का आदत है थोड़ा। हम मम्मी लोग हम लोग का थोड़ा सा लेट से भी चलता है। यहाँ पर देखिए उनका दाल है दोपहर का, क्योंकि वो खाने पे नहीं आए थे, और चोखा था और सब भुजिया आलू का। तो बोल रहे हैं इतना सारा रात को खाना नहीं खाना चाहिए, वो ये सब दिन में खाना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा बहन लोग के साथ हम लोग डांस किए और अच्छा लगा। ये सब करने के बाद ना अच्छा लग रहा था, लेकिन उन लोग का मैं वीडियो नहीं डाली हूँ, बस मैं अपना और बताइएगा <laughs> क्योंकि थोड़ा सा माइंड फ्री करने के लिए ना, फ्रेश करने के लिए सब करना पड़ा। अच्छा लगा, मेरी बेटी ही मतलब करे थी मम्मा डांस करते हैं होम थिएटर बजाकर,
पटियाला गोरे गोरे रंग पे
तो देख सकते हैं। और <laughs> मेरी बेटी जैसे मुझे आता है मैं ऐसे ही किया, थोड़ा सा बेटी की खुशी के लिए उसको अच्छा लग रहा था कि मम्मा तुम भी करो तो मैं करूँगी, तो उसको क्या अभी सीखेगी। और यहाँ पे देखिए रात को डांस कर रही थी, सुबह उठ उठी है रोती हुए ही, क्योंकि डांस करते करते सोई है। तो मैं बोल भी रही थी उसको क्या है ना, स्कूल जाने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा है, अभी फैमिली सब आए हुए हैं ना, नानी मौसी, तो उसको लग रहा है मम्मा अभी स्कूल नहीं जाएंगे। उठी अच्छे से, लेकिन रेडी होने के बाद रोने लगी। फिर मैं अच्छे से समझाई कि बेटा अभी कितना बीस दिन तुम्हारा स्कूल छुट्टी था, क्योंकि दिवाली से जो छुट्टी लगा था जस्ट अभी खुला है दो चार दिन ही, फिर से नहीं जाओगी। तो फिर मम्मी लोग समझाई है तो गई बच्चा। तो फिर वही हो जाता है ना, पूरा दिन रहती है ना, उसकी वजह से उसका एक टेंशन रहता है कि मम्मा चार पाँच बजे आएंगे, उसको टाइम नहीं मिलता है। फिर स्कूल जाने के बाद अब मैं बना रही वाली सब्जी, क्योंकि उसके लिए गोभी का भुजिया बना कर दी थी। और अब मूंगफली को देखिए, मूंगफली और आलू का सब्जी बनाने वाली हूँ। इधर मराठी लोग बनाते हैं उस तरह से, मैं सोची मम्मी लोग को ट्राई करवाती हूँ। इधर मूंगफली, लहसुन और हरी मिर्ची को मैं थोड़ा सा दरदरा पेस्ट जैसे बिना पानी का बना ली हूँ, बिना पानी बिल्कुल नहीं डाले थे। इसमें जीरा, राई, हींग डाल दूँगी। और ये जो आलू है ना, छोटे छोटा बारीक क्यूब में काटी थी, तो उसको मैं डाल के फ्राई करूँगी। इधर चाय भी बन रहा है, सुबह सुबह का समय है, तो चाय तो मेरी मम्मी पीती है सुबह में, मतलब हम लोग का आदत उतना चाय का नहीं है, लेकिन सुबह सुबह ज़रूरी है। इधर देखिए आलू को मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी और इसको ढककर ज़्यादा देर नहीं भूनना रहता है इसमें, और कोई मसाला भी ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं जाता, सिर्फ लाल मिर्ची जाता है। तो लाल मिर्ची मेरे पास अभी बिल्कुल कर ख़राब मतलब ख़राब कर रहे हैं कि पीसा हुआ नहीं है, मैं पाउडर घर पे ही लाल मिर्ची का बनाती हूँ, लेकिन तो क्या कि हरा मिर्ची डाल दी, इसकी वजह से ना वो हरा हरा थोड़ा दिख रहा था। तो ये सब सब्जी में ना लाल मिर्ची पड़ता है। यहाँ पे देखिए बैठकर हम लोग मम्मी हम चाय पी लिए, मेरी बहन लोग नहीं पीती है चाय। और ये जो मूंगफली रोस्ट किए थे ना, हल्दी डाल दे रही हूँ बस, और इसको डालकर थोड़ा देर भूंजूंगी, क्योंकि मूंगफली ऐसे ही रोस्टेड रहता है। थोड़ा सा भूंज कर बस इसमें पानी डाल दूँगी, नमक डालकर, और बहुत टेस्टी बनता है रोटी के साथ खाने में। उन लोग को अच्छा लगा, जा बोली थी अच्छा थोड़ा डिफरेंट है सब्ज़ी है। इसमें अगर लाल मिर्ची डालते ना और तो कलर वाली मिर्ची तो थोड़ा सा रेड रेड दिखता है सब्ज़ी। तो फ्रेंड्स बस ये सब करने के बाद इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल दे रही हूँ। इसको दस मिनट धीमे धीमे गैस पर खौलाऊँगी मैं अपने हस्बैंड को। देखिए खाना निकाल दे रहे हैं क्योंकि उनको ड्यूटी जाना है। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आप लोग को ब्लॉग अच्छा लगा होगा, क्योंकि मैं अच्छे से और अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। प्लीज़ नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा कि मेरा न्यू ब्लॉग आप लोग को देखने के मिले। तब तक के लिए bye bye, take care, love you friends.